आधनियो प्रास्टपती जी सिमान अंसारी जी कल से जो दाई तो समालने वाले हैं वो सिमान कोई कहना एड़ू जी आधनियो स्पीकर महधाया मन्च पर विरास मान सभी वरिष्ट महान भाव मुझे बताया गया कि 1984 के बाद शायद पहली बार किसी उप्रास्टपती की बिदाए का समारो हो रहा है क्योंकि ज़्यादा तर इस्तिभाद देने के कारण या रास्टपते का चुनाव लड़ने के कारण और किसी का स्वर्गवाज के कारण बीच में ऐसा आउसर ही नहीं आया और जब 84 में समसद में उप्रास्टपती जी का बिदाए का दिवस था तो उस समय पर इंद्राजी भी मौझूद थी कई वर्षों के बाद ये आउसर आया है दस वर्ष का कारकाल एक साउसत के नाते दस वर्ष बिवीदताओं से भरा हुआ रहता है बहुत excitement के पल आते हैं उतार चड़ाव आते हैं समाज जीवन में घटने वाली घटनाओं का एक साउसत के जीवन में बहुत कुछ होता है इतने सारे अवस्थाओं के बीच चेर्मेन को एक स्थीरता बनाया रखने पड़ती है कितनी ही तीवरता क्यों नहों कितनी ही विप्रिश अवस्था क्यों नहों और दस साल सक लगातार इस अवस्था को चलाना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कौशल्य की धैर्य की और इंटलेक्ट्री एबिलिटी की रिक्वार्मेंट के गारणफ हो सकता है आम तोर पर पद कोई भी रहा हो लेकिन सार्वजिनिक जीवन हमारा ऐसा है कि विबादों से घिरा हुआ रहता है सही जूट पटा चलते चलते तो दाग चिपक जाता है और बाद में कोई सही जूट में किसी का इंटरेस्ट भी नहीं होता है कितना लंबा सार्वजिनिक जीवन में अलग लग पदों पर दाइत तो समालने के बाद कम से कम मेरे ध्यान में कोई भी ऐसी चीज नहीं आई है जो अंसारी जी के साथ विवादों में घीरी हुई हो यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है सार्वजिनिक जीवन में हम सब्सके लिए सिखने वाली बात है अंसारी जी का परिबारी बैग्राउंड बहुत ही रहीशी एक प्रकार से सार्वजिनिक जीवन की रहीशी विरासत उनको मिलती रही है, उनके दादा, नाना, पिता, किसेने किसी सारवजेनिक जीवन में वो नेत्रुत्व करते रहे हैं, बहुत कम लोगों को मालूम होगा शायद, उनके एक फस्कजीन, ब्रिगेडियर उस्वान, 48 में, पाकिस्तान के साथ लड़ाई में, जम्मु की धर्ती पर शहीद हुए थे, देश के लिए बलिदान दिया था, तो ऐसी एक परंपरा से पले बढ़े अंसारी जी, समसद में, और मेरा अनुभवरा है कि वो अपनी विश्य में बहुत कम बताते थे, शायद वो उनका केरियर डिप्रोमेट के कारण भी शायद ये उनका गुण विक्सित हुआ होगा, कि सामने वाले को बीजी रखो, वो बोलता रहे, हमारे जरूरत निकाल देंगे, और वो गुण उनको साधन में भी बहुत काम आया, बोलते रहो भई, देखेंगे आगे क्या होता है, जब ऐसे बिदाए समारों में, जिनकी बिदाए हो रही हैं, उनके लिए जो बोला जाता है, एक प्रकार से हीडन वे में, जो आने वाले हैं, उनके लिए संदेश होता है, ये गून थे, ये गून थे, ये गून थे, सब इसलिए कहा जाता है कि भाई, आप भी ये करदा, और मुझे, भेंकाई जी का पुरा अनुभव है, सानों तक से लिए हैं, तो वो इसमसे हर बारीक चीज़ को पकड़ते होंगे आज, मुझे भी स्वास हैं कि इतना लंबा सक्रिय जीवन, इतना लंबा अनुभव हो, दस साल के कारकाल में, काफी बढ़ला और आश्ट जीवन में भी आये हैं, और इस पत पर रहकर कि उसको देखने का एक अलग अवसर मिलता है, जो उन्हें मिला है, सदन की कारे सहीरी में भी बढ़लाओ, नए सुझाओ, हो सकता है वो जब तक वहां थे, संभवन न हुआ हो, मुझे मालूम नहीं है कि इस पत से बुधकाल में जो निवरुत हुए, उन्होंने बाद में इस वेवस्ता में क्या आमूल चूल परिवर्तन करने चाहिए, वेवस्ता में क्या सुधार लाना चाहिए, टेकनोलोजी को कैसे लाना चाहिए, ज्यादा हमारा समय प्रोड़क्टिव कैसे बने, आउटकूम कैसे ज्यादा बढ़े, क्योंकि वहाँ बैटे हैं तो उन्होंने सब देखा होगा, हमारा अपर हाउस और अधिक क्रेडिबल कैसे बने, इसका मरलवीनिक आज क्रेडिबल नहीं है, और अधिक, और अधिक समाज के लिए एक बड़ी स्रद्धा का कैंद्र कैसे बने, लोगर हाउस के लिए भी अपर हाउस एक स्रद्धा का कैंद्र कैसे बने, सिर्फ प्रेयना का नहीं, मैं स्रद्धा का स्रद्धा प्रोड़कर रहा हूँ, बहुत कुछ उन्होंने देखा होगा, बहुत कुछ उन्हों गहमी है तो उसको थोड़ा ठंडा करने के लिए कुछ स्ट्रेंड लेना पड़ा होगा लेकिन उस मैं से कुछ करते चलेंगे उसके कारण हमारी इस्टिटूशनल ववस्ता हैं और अधिक अच्छी बनेगी और मैंने देखा है कि वह उनकी उनकी शमता उनका डाइनिमिजम और जिस परकार से उन्होंने हेल्थ को मैंटेंड किया है तो बहुत कुछ कॉंट्रिबूट आगे भी कर सकते हैं मैं आशा करूंगा कि वो जरूर हम लोगों के लिए उप्यों की बहुत सी चीजी हमें देते रहें मेरी उनको बहुत बहुत सुक्वामना है उत्तम स्वास के लिए सुक्वामना है उत्तरोतर देश की जरूरी चीजों में उनका मारदर से मिलता रहे इस अपरक्षा के साथ बहुत पुतने वाग